एंड वेलकम. तो आज हम लोग इस वीडियो में देखने वाले हैं क्लास नाइन्थ का इंग्लिश का चैप्टर नंबर फर्स्ट, उसका जो है हम लोग रीडिंग बी वाला जो सेक्शन पढ़ रहे थे जिसका नाम क्या था, देखो BEAUTIFUL BLUE PLANET, उसके क्वेश्चन आंसर जो है हम लोग डिस्कस जो है करने वाले हैं। सो देखिए पहला क्वेश्चन क्या है, in what sense have the expression BEAUTIFUL BLUE and pretty planet have been used by the poet. मतलब सुंदर नीला और सुंदर ग्रह, ये जो दो बातें हैं, ये जो ऑथर है या जो पोएट है इसने इसमें क्यों प्रयोग किया है। तो आंसर है BEAUTIFUL BLUE and pretty planet have been used for beautiful earth. Gradually the earth resource are being deteriorated due to the air pollution, soil pollution and water pollution. ठीक है, तो इसको इसलिए यूज़ किया गया है क्योंकि जो हमारा जो सुंदर पृथ्वी है उसके जो भी रिसोर्सेस हैं वो क्या हो रहे हैं, ख़राब होते जा रहे हैं। ठीक है, ख़राब कैसे हो रहे हैं, वायु प्रदूषण के कारण या सॉइल पोल्यूशन के कारण, वाटर पोल्यूशन के कारण। इसीलिए उन्होंने जो है ऑथर ने क्या किया है, अर्थ को जो है क्या नाम दिया है, BEAUTIFUL BLUE and pretty planet का नाम जो है दिया है। आगे बढ़ते हैं सेकेंड क्वेश्चन पे। देखो, what lessons have nature taught, give reason for your answer. मतलब हमें ये बोल रहा है कि प्रकृति ने हमें क्या शिक्षा दिया, अपने उत्तर लिखे। मतलब इस कविता को पढ़ने समझने के बाद आपको क्या समझ में आया ये आपको लिखना है। सो देखो, the nature has taught us to be aware of the deterioration of it. Our ocean have become black with in oil, rain forest are all gone now, ground has become sickly brown and white clouds are filled with acid rain. We should save it from the such dismissal and for this we should become a smarter caretaker of it. तो हमने जो है जब चैप्टर को पढ़ रहा था, हमने इसके सेक्शन को जब एक्सप्लेन कर रहे थे तो वहाँ पर हमने पढ़ा है कि प्रकृति में जो है क्या हो रहा है, इतने ज़्यादा ख़राब चीज़ें हो रही हैं जिसके कारण से जो है हमें क्या है इसको बचाने की ज़रूरत जो है कैसे, जैसे जो महासागर है, जो ओशन है, जो पहले ब्लू कलर के होते थे अब तेल के कारण क्या हो गए हैं, काले रंग के हो गए हैं। पहले जो वर्षा होती थी अब वो क्या हो गई है, एसिड रेन में जो है क्या हो गई है, कन्वर्ट हो गई है। ठीक है, तो पृथ्वी को हमें बचाना है, इसी पर्पज से हमें जो है ये चैप्टर दिया गया और हमें यहीं से जो है इस चैप्टर से जो है हमें यही सीखने को मिलता है। ठीक है, उसके बाद ये तो आप छोड़ सकते हैं क्वेश्चन। हम लोग अगले बढ़ते हैं, आगे वाले क्वेश्चन पे देखो, who are the next caretaker. इस पोइट्री में जो है नेक्स्ट केयर टेकर के बारे में बात की गई है, तो आपको बताना है कि नेक्स्ट केयर टेकर किसको कहा गया है। So our future generation are the next caretaker. हमारे जो आने वाला जो फ्यूचर जनरेशन है वो क्या है, नेचर के जो है केयर टेकर जो है होंगे।
ठीक है, अब लास्ट क्वेश्चन देखते हैं। देखो, Who do you think are the natural caretakers of the environment? Doctor Kalam administrated this oath. Take this oath and put your signature. मतलब अब देखो, आपको पूछा जा रहा है कि केयर टेकर जो है कौन हो सकता है। डॉक्टर कलाम ने इस शपथ को लागू किया, इस शपथ को लीजिए और अपना हस्ताक्षर करिए। जो भी उन्होंने जो है ओथ दिया हुआ था पर्यावरण को बचाने के लिए, उसी से संबंधित है ये। सो देखो, in my opinion the natural objects like trees, animal, birds etcetera are the natural caretaker. एक तो केयर टेकर हम लोग खुद हैं और हमारा आने वाला जनरेशन है, लेकिन यहाँ पर पूछा जा रहा है कि नेचुरल केयर टेकर कौन है। तो जो ट्रीज़ हैं, जो एनिमल्स हैं, जो बर्ड्स हैं, जो क्या करते हैं, पर्यावरण को बचाते हैं, वही हमारे लिए क्या है, नेचुरल केयर टेकर हैं। तो इसमें छोटा सा ही क्वेश्चन आंसर दिया हुआ था, इसीलिए इसको हम लोग यहीं पर जो है क्लोज करते हैं। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।